Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning students and welcome back to our channel RK Sharma AHDP classes. तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे अपने अपने घरों पर भी, और कुछ कुछ सोशल डिस्टेंसिंग के अकॉर्डिंग आपकी स्कूल एंड कॉलेजेस में भी। तो जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि LSA की कैलेंडर के अकॉर्डिंग नई वैकेंसी आ चुकी है, साथ ही साथ आपकी AHDP की काउंसलिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड आपकी जो सब्जेक्ट हैं AHDP में वह LSA की वैकेंसीज के अकॉर्डिंग उसका नाम है जेनेटिक्स। तो genetic सब्जेक्ट के अंदर हम chapter wise question and answers solve करेंगे ताकि आपके स्टेप बाय स्टेप एक एक जो चैप्टर है उसके क्वेश्चन आंसर के साथ उनके डाउट्स क्लियर होते चले जाएँ। तो स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करते हैं आपकी जो AHDP first year के अंदर सब्जेक्ट है जेनेटिक्स, उसी का पहला चैप्टर है जिसका नाम है जेनेटिक्स यानी कि आनुवांशिकी। तो इसी के साथ आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है जेनेटिक्स में वह है कि किसी लक्षण की वंशागति, आनुवांशिकता व विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है वह कहलाता है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है कि किसी भी लक्षण की वंशागति, आनुवांशिकता व विभिन्नताओं का अध्ययन जो किया जाता है क्या कहलाता है? तो यह क्या कहलाता है? यह आनुवांशिकी कहलाती है, जिसे हम इंग्लिश के अंदर जेनेटिक्स भी कह सकते हैं या कहते हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, जेनेटिक्स वर्ड का उपयोग सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने किया था वह कब? तो इसका आंसर है W Watson नामक वैज्ञानिक ने 1906 में genetic शब्द का उपयोग किया था सबसे पहले। इसी के साथ जो वाटसन जो वैज्ञानिक हैं इन्होंने ही DNA का जो डबल स्टैंडर्ड जो मॉडल है वह क्रिक नामक वैज्ञानिक के साथ मिलकर 1953 में प्रतिपादित किया था। इन्होंने ही समयुग्मजी, विषमयुग्मजी, F1, F2, PD इत्यादि शब्दों का भी जो प्रयोग किया था वह भी किन्होंने किया था? W Watson नामक वैज्ञानिक ने किया था। कब किया था? लगभग 1906 के आसपास। ठीक है, नेक्स्ट है genetic शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो genetic शब्द की जो उत्पत्ति है वह ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मानव में नस्ल सुधार में प्रयुक्त आनुवांशिकी के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? मानव में नस्ल सुधार में प्रयुक्त आनुवांशिकी के नियमों का अध्ययन यूजेनिक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? यूजेनिक्स कहलाता है। इसके अंतर्गत क्या होता है कि जो ह्यूमंस होते हैं उनके अंदर जो जीनों के अंदर जो खराब प्रवृत्ति पाई जाती है या जीनों के अंदर जो विषमताएं पाई जाती हैं और ख़राब गुणवत्ता पाई जाती हैं, उनके द्वारा क्या किया जाता है, जीनों को सुधार किया जाता है म्यूटेशन के द्वारा। इन सारी चीज़ों के द्वारा क्या किया जाता है, मानव में नस्ल सुधार का अध्ययन किया जाता है। किसके अंतर्गत? आनुवांशिकी के नियमों के साथ साथ किसमें? यूजेनिक्स में। नेक्स्ट है, आनुवांशिकी का पायोनियर किस वैज्ञानिक को माना जाता है? तो आनुवांशिकी का जो पायोनियर है, खोज करता है, वह है ग्रेगर जॉन मेंडल नामक वैज्ञानिक को माना जाता है। यह हम स्टार्टिंग से पढ़ते भी आ रहे हैं और यह हमें पता भी है। जैसा कि आप लोगों को भी पता है, सिक्स क्लास से आपके जो मेंडल के जो नियम हैं वह चलते आए हैं। इन्होंने 3 नियमों का प्रतिपादन किया था, उसी के साथ उन्होंने 7 लक्षणों के ऊपर कार्य किया था और मटर के पौधों पर भी इन्होंने कार्य किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डीएनए एक आनुवांशिक पदार्थ है, किस वैज्ञानिक ने बताया? तो डीएनए जो आनुवांशिक पदार्थ है यह है एवरी व मैकलियोड नामक वैज्ञानिक ने बताया था। नेक्स्ट है, ब्लड ग्रुप बहुयुग्म विकल्पी या बहु एलिल है बताया था। तो ब्लड ग्रुप जो है आपका रक्त समूह है, यह मल्टीपल जो एलिल्स होते हैं उनका उदाहरण है। यह बात किसने बताई थी? वर्नस्टेन नामक वैज्ञानिक ने बताई थी। किसने बताई थी? वर्नस्टेन नामक वैज्ञानिक ने बताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेक्स क्रोमोसोम की उपस्थिति का वर्णन किस वैज्ञानिक ने किया? तो सेक्स क्रोमोसोम यानी कि लिंग गुणसूत्रों की उपस्थिति का जो वर्णन है वह मैकक्लंग नामक वैज्ञानिक ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डीएनए की खोज किसने की तथा कब? तो डीएनए की खोज एल मिशर नामक वैज्ञानिक ने 1865 में की थी। ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका, एक्सरे से उत्परिवर्तन संभव है, यह किसने बताया? यह एच.जे. मूलर नामक वैज्ञानिक ने बताया। तो एक्सरे से जो म्यूटेशन है वह पॉसिबल है, यह किस वैज्ञानिक ने बताया था? यह बताया था एच.जे. मूलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एडेनिन का युग्मन थायमीन के साथ व तथा ग्वानिन का युग्मन साइटोसिन के साथ is equal 1। यह क्या है, वह किस वैज्ञानिक ने बतलाया? तो एडेनिन का युग्मन थाइमिन के साथ तथा ग्वानिन का युग्मन साइटोसिन के साथ बराबर 1 है, यह चारगाफ ने बताया था और यह जो नियम है चारगाफ का नियम कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RH factor की खोज कब की गई तथा किस वैज्ञानिक ने की थी? तो RH factor की जो खोज है वह लैंडस्टेनर तथा वीनर नामक वैज्ञानिकों ने 1940 में की थी। RH factor क्या है? RH factor एक आपकी जो RBC होती है उसकी पृष्ठ सतह पर उपस्थित एक प्रकार का प्रोटीन होता है। अगर वह किसी में प्रेजेंट होती है तो वह RH factor से पॉजिटिव होता है, अगर वह उसमें एब्सेंट होती है तो वह RH factor का नेगेटिव कहलाता है। इसकी जो खोज की थी लैंडस्टेनर तथा वीनर नामक वैज्ञानिक ने किसमें की थी? रीसस नामक बंदर में की थी। इसका मुख्य रूप से प्रभाव किस पर पड़ता है? इसका प्रभाव पड़ता है भ्रूण के जन्म पर। इसमें क्या होता है, भ्रूण की जो RBC होती है वह नष्ट होने का खतरा रहता है RH negative मादा के होने पर। नेक्स्ट है, मेंडल के कार्यों की पुनः खोज किसने की थी? तो मेंडल के कार्यों की पुनः खोज डी ब्रीज, कोल्ड कोरेंस व शेरमेक नामक वैज्ञानिकों ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, genetic शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के किस शब्द से हुई है? तो genetic शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वह हमें पता ही है कि ग्रीक भाषा के शब्द से हुई है, लेकिन यह किस शब्द से हुई है? तो यह उत्पत्ति हुई है to become, to grow into, to generate, जिसका सामान्य रूप से अर्थ होता है कि आनुवांशिक लक्षणों का पीढ़ी दर पीढ़ी संचरण। नेक्स्ट है आपका last question, blood group, RH factor, anaemia इत्यादि की कार्यकी का अध्ययन जेनेटिक्स में क्या कहलाता है? तो आपका क्वेश्चन जो दोबारा सुनिएगा कि जो रक्त समूह, RH कारक व रक्त अल्पता इत्यादि की जो कार्यकी होती है उसका अध्ययन जब हम जेनेटिक्स में करते हैं तो वह क्या कहलाता है? तो यह क्या कहलाता है? फिजियोलॉजिकल जेनेटिक्स, यानी कि कार्यकीय आनुवांशिकी कहलाता है।
इसी के साथ आज की हमारी जो फर्स्ट चैप्टर था जेनेटिक्स का, उसके क्वेश्चन आंसर की सीरीज समाप्त होती है। तो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों को ये वीडियो कैसी लगी उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको अब कंटिन्यूटी के साथ हमारे जो वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन मिलते रहे और साथ ही साथ आपकी जो पढ़ाई है step by step, chapter by chapter होती रहे। Thank you students.